Welcome back to Art Theory Mastery और यहाँ पर आपको मिलेगा पेपर 3 के पूरे 75 कोशन जिसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा उस पेपर को खुद अटेंप करनेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं Hello Amazing Learners, Welcome to Visual Net Series और आज हम पड़ेंगे सप्टेंबर महीने का 2013 का पेपर 3 और 15 जुलाई 2020 को मैं यह वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोशन है हमारा सामने Who is the author of book title principle of art यह principle of art वाली जो book है वो किसके द्वारा लिखे गई है तो यह लिखे गई है आर जी कॉलिंग वुर्ड द्वारा ठीक है और नेक्स कोशन पर चलते है कोशन नमबर दूसरा है Who wrote the manifesto of cubism Cubism का manifesto किसने लिखाता है तो यह लिखाता है गुलाम अपलोने औरने ठीक है नेक्स कोशन है कोशन नमबर 3 Among the following Who is not associated with Italian Renaissance जो Italian Renaissance से related नहीं है उसको हमें find out करना है तो वो है Gioco Pisano ठीक है कोशन नमबर 4 है Among the following artists Who is Flemish painter इन में से कौन सा Flemish painter है तो यह है Potterful Romance ठीक है नेक्स कोशन पर चलते है कोशन नमबर 5 है Of the following Which one has no absolute plan कोन से मंदिर में हमें अब्सेड़ प्लान देखने को नहीं मिलता देखिए Kaptaesur में है Nakula में है Nakula S accommodations मैं है Thurga Temple Eye Hole इसमें भी अपसिड़ प्लान है बड़ जो Teli का मंदिर है इसमें अपसिड़ प्लान नहीं है तो हमारा option है यह बाला सही हो जाएगा नेक्स कोशन पर चलते हैं कोशन नमबर 6 विच मुवमेंट आफ दो मोडर्न एरोपें पेंटिंग इस रिप्रेजेंटीड बाइ ओसकर को कोश्ट का यह जो कोश्ट का है वो किस मुवमेंट को दर्शाता है ठीक है तो इसकी पेंटिंग एक्सप्रेशनिजम को दर्शाती है दिखाती है ठीक है नेक्स कोशन पर चलते हैं कोशन नमबर 7 है फर्स नुश्पेपर प्रिंटिंग स्टार्ट इट विच पैलिस तो यह किस प्लेस में स्टार्ट हुए था अफकोर्स कॉलकाता में वह था बेंगाल गजट 1780 के अंदर ठ आछो कुशिन है फोर वड़ परपास इस अ लेविगेटर मशीन यूज जो ले लेविगेटर मशीन है वह उती है तो जैसे आपको पता होगाली तो लेविगेटर का ही होता है तो यह ग्रेनिंग ऑफसेट प्लेट प्लेट पर कुछ रहना जाए उसे ग्रेन करना तो यह हो the following set of process हमें process बताने हैं जिस प्लेनोग्राफिक के बार में तो तो श्री किन सरिग ऑपि तो ऑप से सिल स्क्रीन तो होता है की चिज दिशान अबेविव में हण संद्पत्र तहीच चलते हैं को도 नममर टैयन आस डिशाइव एक जोड़ी जोड़निंड आंगे इन लिए इन screen printing process the screen printing process में design area है वो होता हमारा unexposed portion ठीक है तो उसके थुरू हमारी इंक पास नहीं होती और जहाँ जहाँ पर हमारा design area होता है उस पर हमारी इंक सब्प्रेस यानि कप्रे पर या पीपर पर पर पास हो जाती टाम सुरू हो जाती है ठीक है तो चलता है next question पर question number 11 which liquid is used in lino etching lino की जब etching करते हैं तब कौन सा liquid use करते हैं तो कोई acid तो हम use करेंगे नी ठीक है तो हम करेंगे sodium hydroxide ध्यान रखना lino soft sheet होती है next question है question number 12 है identify the common factor in mazotint and dry point अगर आपको पता होगा यानि mazotint का और dry point का जैसे process होता है mazotint में कैसे क्या use होता है rockers वगर something and dry point में कैसे needles होते हैं तो उस में दोनों में combination निकानले की कौन सा common factor है तो इन दोनों का एक common factor निकल किया था वो है softness ठीक है question number 13 है an advertorial is an advertising with special promotion feature in the form of जो editor लिखता है वो होता हमारा editorial वो भी promotion के लिए किसी product का तो हमारे तेरवे question का यह option सही हो जाएगा question number 14 which American designer is associated with the end of the manual era in graphic design जो designer थे manual era के जो last के designer थे जो हातों से design मनाते थे ठीक है manual मतलब वो थे Milton Glacier फिर computer computer आया और उन्होंने अच्छे से तहल का मचा दिया question number 15 है what is the actual size of A4 paper A4 paper का actual size बताना है जो है 210 by 277 mm ठीक है centimeter में लाना है तो 21 by 29.7 ठीक है A4 का आपको पता चल गया 21 by 29.7 cm है किसकी measurement है A4 की अगर आप सो बोला जाए कि A3 निकालो तो आप simply इसको double कर दो 42 into by 29.7 यह measurement हो जाएगी A3 वाले paper के ठीक है अब जोसे आपको A2 बोल दिया निकालने के लिए तो यह छोटा वाला है इसको double कर दो 29.7 का हो जाएगा 59.something कुछ होगा ठीक है ऐसे A1 का A0 आप निकाल सकते हो 29.next question है हमारा question number 16 as an advertising phone information or direct response television commercial which is generally include 29.इसमें पूछा के है जो information है वो advertising में जो term यूज के जाता है वो किसे लिए 29.टो यह phone number और website 30.इसके लिए term यूज के जाता है जब हम commercial television पर निकालते हैं 30.टो उसमें mention होता है information वाले panel में कि इस phone पर contact कर रहे है और इस website को जाने या इस general store पर या product available है 30.टो उन सारों को कहते है information ठीक है next question पर चलते है question number 17 है which American poster designer said designing is thinking made visual 30.टो यह कहा है designing is thinking made visual कहा है soul based 30.soul based मैं आपको पर पर बता है बहुत अच्छे artist is American artist 30.aar designing में भी इनोंने काफी अच्छा काम के आ है corporate design logo design वगेरा 30.next question पर चलते है question number 18 what was the dominant visual element in Obama's first presidential poster hope 30.the dominant visual element के बारे में बात कर रहे है Obama की image उसी को अच्छे से यूज किया और वही element उसमें दिखता है और बड़ा-बड़ा सा होप लिखावा तो हमारा C option आपर सही होगा 30.next question के और बड़ते है question number 19 है Sarnath Buddha image is made of which stone सारनाथ बुद्धा की image है वो किस पत्थर से बनी है तो यह बनी है चुनार सैंस्टोन question 19 का B question number 20 है Ambaji marble has been used for which among the following temple किस temple में हमें Ambaji marble का यूज दिखता है तो यह है दिलवारक जेन मंदिर जहां पर अच्छे से इस marble का यूज किया गया question number 21 है which artist produced the kutum kutum sculpture made of wood and cloth जो यह बनाई है अबनिंद नाथ टेगोर और इसके अंदर अगर आप एंजियमे में जाओंगे नाशनल गैल्जी आफ modern art तो उसमें रखी भी है कुटum कम वाली इसके सीरीज भूट की जिसमें एक औल भी है और कई ऐसे close वगेरा related इसने सीरीज बनाई है इसके उपर ठीक है अपनिंद नाथ टेगोर की सीरीज है next question पर चलते है question number 22 in which medium did praji sagara mainly work in जो यह praji sagara थी वो किसमें काम करती थी वो बुट के अंदर काम करती थी next question पर चलते है question number 29 the sculpture title musical construction in wood and metal is work by which sculptor यह वाला जो sculpture है musical construction जो बुड में बनावाई यह किस आर्क यानि स्कॉप्टर ने बनाया है तो यह बनाया है धन्राज भगत में धन्राज भगत काफी अच्छे यानि स्कॉप्टर मानी जाते है और इनका जन्म मैंने बदाया था पाकिस्तान में हुआ और 1917 में इनका जन्म पाकिस्तान में हुआ था next question पर चलते है question number 24 है who among the following sculptor use pipes for large composition pipe का large composition में कौन यूज करते थे यह sculptor है Shif Singh Shif Singh के आप sculpture देखोगे ना तो ऐसे से कुछ लहराते हुए है और काफी अच्छे यानि बनाया है है large pipes वगेरा में ठीक है गूगल पर देखना आप next question है question number 25 who was often called father of English watercolour तो यह है Paul send by जिसे father of English watercolour का जाता है और इनके जो landscape पे वो जरू देखना काफी अच्छे और watercolour में बहुत अच्छा यानि लेवल कर लियाता है next question पर चलते है question number 26 है woman dying herself by Edgar Degas employs the technique कौन सी टेक्निक का यूज किया है देखास ने इस वाली प्रेंट को बनाने के लिए तो यह थी हमारी टेक्निक हचिंग के ठीक है देखास next question है question number 27 who painted the blue nude जो blue nude है 1899 से 1900 के बीच की यह paint करी है हेंगी मतीस ने ठीक है blue diagonal किसी होने करी है और blue series Picasso होने करी है ठीक है तो blue शब्दे से कुछ जादा ही confusion आता लोगों को next question पर चलते है question number 28 है which painting in the following list is not painted in tempera जो painting in tempera में paint नहीं की गई हो वो बताना है तो हमारा answer होगा Amrita Shergill का woman on the chart यह tempera में नहीं है Amrita Shergill जादेतर oil में acrylic में वर्क करती थी तो यह भी कवम उसी का है question number 29 है man eating jalebi यहाती एंड सक्खी भाव are painted by which artist तो इन तीन जो artwork है उनसे आराम से आप पता लगा सकते हो कि यह भूपेन खक्कर के वर्क है भूपेन खक्कर के बारे में अगर आपको पता होगा तो इनकी जो यहाती series man eating jalebi और सक्खी भाव काफी फेमस है question number 13 dynamism was a key concept behind which moment जो dynamism के concept का की concept यह दिया था futurism के लिए और diamondism की theory थी इसके पीछे की impressionism और cubism दोनों को मिला कर futurism बनाना dynamism के उपर यह थी futurism की theory ठीक है impressionism में भी new impressionism new impressionism और cubism को मिला कर diamondism के उपर थीओरी बनाई futurism वालोने ठीक है हमारा answer तो यहाँ पर futurism ही होगा next question पर चलते है question number 31 choose the correct chronological sequence समय के नुसाल लगाना है सबसे पहले आएगा heaven यह constable द्वारा बनाईगी पेंटिंग है जो 1821 में बनाई थी constable ने फिर आती raft of medusa जे रिकोर्ट ने बनाईथी 18808 लेकर यह एक साल लगे तो निस तक बन गई थी है फिर आता है olympia olympia बनाईथी मानेट ने यहां पर मानेट वाली की यानि बात की गई है 1865 वाली है इसकी फिर आता है impressionism sunrise यह cloud मानेट ने बनाई थी जो 1822 में बनाई थी ठीक है तो हमारा सही सीक्वेंस अराउंड साही सीक्वेंस तो नहीं raft of medusa सबसे आले आने चीए था चलिए next question पर चलते है question number 32 है choose the correct chronological sequence समय के अनुसार हमें सही सीक्वेंस लगाने नहीं है तो सबसे पहले आएगा आनन्द कुमार स्वामी आनन्द कुमार स्वामी डिर श्री-लंका से है और 18876 का जन्में इनका श्री लंकाmaybe छी लंका के वीराती इस टेला क्रेम पर यह जो 1896 का जन्म है पर आते है निहरंजन राय जो 1903 के है है और फिर सी हंटिंग टन सी हंटिंग टन का यानि मैंने कई वेबसाइट वगेर में देखा पर मेरे को नहीं मिला ठीक है बाकी हमेरे को यह जो अभेलिबल है वह आप अपने नॉट्स में जरूर उतार लिजेगा कोशन थर्टी थ्री चूज करेक्ट वांजिगा सिक्वे इस अठीक्ट जोड़ा का फिर हीगल एका सत्रा सु सटर केंदर फिर क्रोशे आता है अपनी इंट्विशन की घोरी लेका अठार सो चासट में फिर सुशन लेंगर मीनिंग ओफ आर्ट सम्टिंग लाइक बूक इसने जो बनाई तो यह ए अठार सो पिचानमे का तो यह हो तो सबसे पहले फ्रांस हाल साइगा 1582 बेल्जियम और डच आर्टिस्ट हैं बेल्जियम का यानि जर्मिन का फिर आते सीमा बोई 1240 इटली का आर्टिस्ट है फिर मार्ण शगाल आते हैं 1887 में फिर बेलरूस में इनका जन्म में होता है मार्ण शगाल का और फिर कॉंस्टेबल आते हैं हमारे 1776 में तो ये आगे पीछे हैं जैसे शीमा वो शबसे आगया आने ची पिर आने ची है हूं फ्रांस होल तुमारे वी ऑप्शन सही होगा वैसे में उपर बताजे सारा सीमोब वे 1240 हैं फ्रांस होड 1582 जोन कॉंस्टेबल आएंगे 1760 लास्ट मैं माक्षागा लड़ा सो शतास तो हमारा बी ऑप्शन आपर सही रहेगा नेक्स्ट क्यों बढ़ते हैं कोस्टन नमबर 35 चूज अ करेक्ष रांजिकल स्रीक्वेंस फोर इंसेप्शन आफ इस आवर्ड हम अब हमें अवर्ड को इंसेप्शन यानि उसके जब इंटर्डूस हुए उसके अकोर्डिंग हमें लगाना है तो और भी एमें अब करोनोलिजिकल लगाने तो सबसे पहले आएगा हमारा अग्यामी अवर्ड नीस सो नातिस में मिलना स्टार्ट हुए था फिर आते कैनिन लायन्स नीस सो चालीज एम्मी अवोर्ड आए रेस के बाद उनीस सो नेंचास ग्रैमी अवर्ड आता है उनीस सो इनसाट को यह है हमारा सही सिक्वेंस सी ओप्शन या पर हमारा सही होगा नेक्स क्वेश्चन क्यों बढ़ते हैं को स्टीसिक है आई एसो 216 स्पेसिफाइ इंटरनेशनल स्टैंडर प्रिपर साइस यूज इन मॉस्ट कंट्रीश तुड़ी अरेंज दैम इन ओडर ओफ डामेंशन डामेंशन के अकॉर्डिंग हमें लगाना है तो भी हमारे से लग रहा है एजीरो सबसे बड़ा होता है फिर एवन आता है फिर एटू थरी के बाद एफ और एफ़ नेक्स कोशन की और बढ़ते है कोशन नमर 37 चूज अ करेक्ट करोलोजी को सिक्वेंस फ्रॉम इस तू वेस्ट हमें इस इसे वेस्ट की और अरेंज गरना क्रोन लिजी तो सब से पहले आए गा है आपने मगाव केव मगाव केव यह रही चाइना के अंदर और बुद्धिस सब्सक्राइब के वेए फिर आते कॉलिजल बुद्ध और बमियान यह अफगानिस्तान के अंदर पढ़ता है तो फिर आता है संता सोफिया संता सोफिय की जगह यह पर होना अच्छी है हागया सोफिया यानि एक ही शब्द है अलग-अलग मीनिंग निकाले गए तो हागया संता सोफिय की चीज़ है यह तुर्किय में पढ़ता है फिर आता है पार्थनोन पार्थनोन आता है ग्रीस के अंदर ठीक है तो हमारा सही स्रीक्वेंस लग गया है नौर्थ टू साउथ की और चाइने से लेकर ग्रीस की और तो हमारा डी आप्चिन आपर सही हो जाएगा बिड़े है मेश था पर टॉंभ थारीथ चमींच स्थूफ लस् ли लगणाप दूर्च को लगाना है और वी मोसिंग स्रीख्यक्रीफ सेरीग में प्रीचलय आप्टीज और उसके बाद भी यानि इनकी कई सारी पीच्छास डिलीज हुई है नेक्स्ट कुश्टन पर चलते हैं कुश्टन नमबर 39 है चूज दे करेश सीक्वेंस तो यहां पर सिल्ख स्क्रीन की बात हो रही है तो सिल्ख स्क्रीन में या सेरी ग्राफिय में हम सब से पहले हैं अपना स्ट्रेच करते है क्लोथ को अपने फ्रेम के ऊपर ठीक है फिर अमोनियम बायो क्रमेट से क्या करते हैं हम फोटो सेंसिटीव बनाते हैं ठीक है और फिर हम डिजाइन को एक्सपोस करते हैं देन इंक लगा कर हम प्रिंट अपना ले लेते हैं तो हमारा सी अप्शन यह पर सही हो जाएगा प्रिंट मेकर को उनकी सिन्योर्टी के हिसाब से हमें लगाना है तो सबसे पहले यहां पर आएंगे ललिता लाजमी जो 1932 में जन्मी है फिर आने चीह है देव्यानी क्रिष्णा जो 1949 का जन्म है जिसका फिर आने चीह है अनुपम सूध जिनका जन्म है 1944 पंजाब का फिर आनिचे रिनी धमाल जो 1948 बेंगोल का जन्म है जिनका तो यह सारी लेडी से पहले बात तो ध्यान देखिए और काफी अच्छी आर्टिस्ट है प्रिंट मेकर है ठीक है तो सबसे पहले ललिता लाजमी होगा फिर उसके बाद देव्यानी क्रिष्णा दैन अच्छी लेस्ट है ऴृप मेकर को सिनिवोटी के में लगाना है तो यह वैस्ट के हैं ऊपर वाले थे हमारे इंडियान्य यह वाले है नहीं पर जर्णान तक मुर्णी इन्वन परन गडान्पर ने इसका हूद फिर लिफिए लिफिघृफिक बिषी, अटंकम्या ता इनका जन्म हुआ था 1700 एक तर के अंदर स्टैंवी बिलियम हाइटर हाइटर फेमर से अपने विसकोसिटी प्रेंट के लिए और सबको याद विसकोसिटी इन्वेंट हुआ दब वहारी डेट सबको जाद होगी बट हाइटर की डेट बाद यान नहीं होगी तो इनकी डेट ब निशन पच्छेस यह आपर सही हो जाएगा मारा कोशन नंबर 42 चूज दक करेक्टोंगिन शेक्वेंस और फॉर गूमेंस कुप्चर इन इंडिया रिखिट चार वूमेंस कुप्चर जो हमें स्टिक्वेंस में लगाने तो सबसे पहले यापर आने चाहिए पलब पोचंख देखन वाली पीलू पौच्छन वाली जिनका जन मुंबई में हुआ 1923 का जन्में का और ये लेडीज अधियान लखना पीलू पौच्छन वाला नाम तो वाला है बड है ये लेडीज फिराते मीरा मुखर जी जो 1923 का जन्में अजिसका सुधा URORA क्षुधा और नहीं कर दोना का। ये छोने नहीं करके दमत दोना तो और TOG inte नकानने के ऑब कर दोना चुछ से स्कूरेट के लिए के लिए नुबहर्प्र सब सब पुराना बड़ाने क्या होगा को लिए Caitlin मोरale मोखन च medida के बार नाइका मैं आपको सब सब पुराना महर्री होगा यहां पर दोन्हों में महर्री है olsun चुर्ण के बार जान या तो रार कि सेοच अगया कर्यों के बाद कुर्ण के बाद कुर्ण तो यह वाला कोशन आप सभी को आता होगा नट्रा जो चोल काल की है वो यह एक हजार सन की यक्षी दीदार गंच की यह है हमारी मोर्य काल की बोरॉंज वाली है जो गर्ड यह मोहन जोडारो हरपा समय से और महिशासुर मर्दिनी मामलपूर तो यह हजार तो आपको एक यह रही यह रही ब्रोंज फिग्रीन और अगर्व यह वाली हमारे मोहन जो तारों की शब्वेता मतलब भड़ पाँच हजार इस अपूर यह पांच हजार यह पांच जाए सब पूर की मानी जाती है तो सबसे पहले हमारे यह आएगा फिर यक्षी फ्रों दिदार गंज आ जाता है सावन सेंचुरी एडिये ठीक है फिर आएगा हमारा ना ट्राइच का जो चोल डाइनेस्टी का है एक हजार पचास अब बाकी चोल शाशक नोवी से तेर्वी शताबदी के बीच रहा है तो हमारा यही साही सीकन्स हो जाएगा बी ऑप्शन यह पर सही हो जाएगा हमें सही सीकन्स चुनाव करना है तो सबसे पहले आएगा हमारा वर्जिन एंचाइल्ड वर्जिन एंचाइल्ड की जो मूर्ती है वो बनाए थी जिए और पिसानों ने बना तो इसने बहुत जल्दी ली थी मतलब तेरह सो पांच में इसको बना लिया था मूर्टी को पांच किया था इसको अठाइसो अठाइसो अठाइसी के अंडर ठीक है फिर आएगे हमारी पीटा की माइकल एंजलो द्वारा नेर्मे जो चोदासो अठाणवे से निन्यावे के बीच बनी और इसके बाद डैविट आएगा बर्ने निवाला जो 1623 से 24 के बीच डैविट क सही लगा है सारा तो हमारा यह उप्चिन यहां पर सही हो जाएगा कोशन नुबर 46 असेशन कहते हैं दो प्री मुगल भगवत पुरान अराउंड 1550 एडी इस क्लोजली सिमलर टू दो पिक्टोरियल लेंगोज अफ दा चोर पंचाशिखा पेंटिंग देखी जो चोर पंच स्क्रिप्ट शेर सिमलर फिगर टाइब टू डैमेंशल स्पेस आर्खिटेक्ट्चर यूनिट एस्टेक्र देखे जो फिगर बनाने का तरिकान तो टू डैमेंशन ही बनता था मुगलकाल में भी और जो यह चोर पंचाशिका बनी उस समय भी तो हमारा रिजन सही हो तो हमारा सी ओप्चन यह पे सही हो जाएगा बोतार करेक्ट कोशन नंबर 47 एसेशन कहता है रोडीन स्कुप्चर्स और मार्क बाय और रॉफ टेक्च्चर सर्फेस बिलकुल सही ही इंट्रद्यूज अडेलिविटली इन इस वर्ग विकॉस ही आज कंसर्ण विद पॉन्ट इस वर्ग विकॉस किया गयता है डेलिविटली और जो लाइट का बीहिवियर स्कुप्चर के ऊपर आ रहा था उसको इन नहीं उब्जर्ब किया तो हमारे बोतार करेक्ट हो जाएगा या पर कोशन नंबर 48 एसेशन कहता है पेंटिंग फॉम वेनेशियन रेनेसांस और मार यह नीकभी बबीड केक्विड कलर ओ वाइज निंचांके ऊप्रेजन टो इत्यां रूसें के निचेत सटे पर जो वेनेशियन रेनेसांस है उन्हें में उनके कलरंश को अगयरा में ज़्यादा दिक है जीजन भी आजारा है विकाज वनेशन पेंटर वाज रिस्पॉंड तो दो इंटेंज साउथ इटालीन लाइट विच रिवील आव वाइड रेंज आफ फूस तो दा पेंटर तो यहां पर हमारा असेशन तो बिल्कुल सही है और रिजन भी उसका सही है तो बहुत हरा हमारा जयरे आपटर जायए है कोड़ें करेक्ट होडाइज नएक्स कोर्टें पर बढbrachtें नॉम bougee पोटिनएन इसर सीन है पहारी मिनियस के पैइंटिंग और करकराइज बैद बाद्री नीरेकल रिडम जो फाल नियुजर मेंचर पैंटिंग के विच्छषिताह वह एक रिदम लिरिकल बताया जा रहा है तो यहां पर रिजन दिया रहा है because these picture were painting in the hills तो हमारा असेर्शन तो सही है but जो रिजन है वो सही नहीं है क्योंकि हर एक पेंटिंग को hills पर पेंट नहीं किया गया है यह अप्शन यहां पर हमारा सही हो जाएगा next question question 50 association केदर सतिस गुजराल expressed himself effortlessly in mural painting and architecture बिल्कुल सही जो सतिस गुजराल है उन्होंने paintings, murals और architecture में काफी अच्छा काम किया है इनको अब आद में पदम भूशन वगेरा भी मिला reason है he felt impelled to experiment in many discipline because he was deep and dumb since birth तो यहां पर यह चीज़ गलाते है कि वो deep and dumb birth से थे उनके साथ एक कश्मीर में bridge cross करते हुए accident हो गया था उसके बाद इन्होंने अपना यानि सुनने की power थोड़ी खो दी थी तो यहां पर हमारा reason यहां पर गलत हो जाएगा और assertion यहां पर सही हो जाएगा तो A correct but R is incorrect हमारा option यह रहुसरा option यहां पर सही हो जाएगा next question क्यों बढ़ता है question number 51 assertion कहता है colors are more durable in fresco bruno बिल्कुल सही compare to fresco secco reason यहारा because fresco bruno is dry process while fresco secco is painted directly on the wet painter तो जो fresco secco है वो सुखी हुई plaster पर भी की जाती और bruno गीली plaster तो हमारा reason यहां पर गलत है assertion हमारा यहां पर बिल्कुल सही है तो हमारा A option यहां पर सही हो जाएगा question number 52 assertion कहता है the aim of new design originally called new harsh grotesque was created a new typeface that had great clarity and no intricacy of the form बिल्कुल सही जो फों डाया new harsh grotesque इसमें काफी clarity ही थी reason यहारा है so that the type could not be used on a wide variety of signals तो यहां पर गलत आजाता है reason clarity है तो कहीं पर भी किसी भी signature में यूज किया जा सकता फॉन तो हमारा यहां पर option हो जाएगा A is correct but R is incorrect question number 53 assertion कहता है editorial has evolved with the special promotion feature of repetition in different ways as per media बिल्कुल सही reason कहा जा रहा है commercial advertisers often seek to generate increased consumption of their product or service through branding or repetition तो हमारे आपर बिल्कुल दोनों सही हो जाएगा question number 53 assertion में कहा जा रहा है editorial has evolved with the special promotion feature of repetition in different ways as per media बिल्कुल सही कहा रहा है आपने जो promotion का feature है editorial जो editor द्वारा लिखा जाता है reason यह जा रहा है commercial advertisers often seek to generate increased consumption of their product or service through branding or repetition यहां पर रिजन भी सही कहा जा रहा है जो commercial advertisers होते है वो नए-ने तरीके डूनते है to promote their product ठीक है जिसे वो यह जनतां को उनका product र्याद रहे है और वो रिमाइंड करते है उसको purchase करती रहे तो हमारे आपर बहतार correct हो जाएगा answer question number 54 assertion का जा रहा है the identity program of nazis was an age old and very successful symbol जो नाजियों का यह symbol था वो काफी successful रहा और कई सालों बाद निर्मान हुआ तो यहां पर assertion हमारा सही है because it is good design for bad cause तो यहां पर reason हमारा सही नहीं हो जाएगा यानि इसका reason यह नहीं होगा कि design किया गया bad cause के लिए good design किया गया ऐसा कुछ नहीं है तो हमारा C option यहां पर सही होगा both are correct but R is not reason of the assertion okay next question क्यों चलते है question number 55 assertion कहते है Jacob Epstein was a relatively more controversial as well as less accepted sculpture among the British community तो यहां पर बिल्कु सही कहा जा रहा है controversial के दुरान Jacob Epstein काफी यानि सामना करना परा विरोध का रीजन दिया रहा है these this was due to the commission he received to the design the tomb of Oscar wild wild बिल्कु सही कहा जा रहा है जो इन्होंने design किया था Oscar wild wild का उसके उपपर इनको इतना किती साइस किया गया और यह controversy में आ गए तो हमारा C option यहां पर सही हो जाएगा Q56 असेशन कहता है Roman sculpture is not the earliest example of portrait bust बिल्कु सही because Egyptian has already produced portrait sculpture of both the living and the dead बिल्कु सही तो दोनो हमारे असेशन और रीजन दोनो सही है तो हमारा C option यहां पर सही हो जाएगा Q57 Q57 असेशन कहा रहा है Patina on the surface of the bronze Sculpture Gives a specific color to the sculpture बिल्कु सही जो patina होता है वो color को एक different sculpture देता क्योंकि उसके वो alloy पर depend करता है मतलब उस पर copper copper तो होता होता है Jink, Tain उनकी मातरा कितनी है उनके साथ दूसरी धात्रों कॉन कॉन से डाल रहा है कॉन से मैटल्स मिक्स कर रहा तो यह सब कुछ ब्रॉंस पर डिपेंड करता है और उसके पतिना बनने पर ठीके और रिजन यह पर दीजारा है पतिना पी बिल्कॉट एंड उक्षिडेशन पर जाए साथ ब्रॉंस का इस रूसरीशन सर्फेस यहाजरन हमारा सही है नेक्स्ट पेर चलते है फिद्सक्रांस चाहितं है धन्स आजेशचंहे देंसे leetwork राज्यार एक्सपोत्त चैवल्याओर मनि हैं थाजिय prett यह highly यह पर नहीं है तो यह olate चैपंड दोनों सहीयां तो हमारा C option यह पर सही आया है, बोत आर करेक्ट Q59 चित्यो परसाद प्रेफर्ट टू प्रेइड पिक्चर इन दे लिनो कट प्रोसेस जो चित्यो प्रसाद थे वो अपनी पिक्चर को लिनो कट में प्रेफर कहते थे, यह नहीं करना और रिजन दिया रहा है विकोज लिनोनियम वाज चीपेस्ट मीडिया मेल्वेर उन आर्टिस एड़ पॉइंट इन टाइम और जो लिनो करता हूँ उस आर्टिस के समय का सबसे चीपेस्ट और जल्दी से अभिलिबल होने वाला मटीरियल था तो यह भी बात सही है और हमारी भी सही है तो हमारा बोत आर करेक्शन हो जाया करेक्ट हो जाएगा कोस्टन नमबर सिक्स्टी है असर्शन कहता है डियूरस फॉर होसमें फॉम दा अकोप्लेश सीरीज इस अ प्रिंट आट रिलाइज दा इंसाइसिव लाइन तो दा अचीव दा इंपक्ट आफ दा इमेज इस इस कांटेंट बिल्कु सही कहा जा रहा है यहां पर जो फोर होसमें वाला जो प्रिंट इसका अपक्लाइज सोली सीरीज का उसमें जो लाइन सोगे रहा इंपक्ट डालती अ लगी इसमें दी जा जा रहा है विकॉज ही इंपलॉई दो इंग्रेविंग टेग्निक प्राइन्स और पेंट मीडिया में यानि इंक्रेविंग बेश्टीर तो यहां पर रीजन भी यहां पर सही है और असर्शय भी हमाराई सही है तो हमारा सी ओप्षन यहां पर स्हीय बोधार तStrficile MPO कि Q implyvalbased थे पेंटिंग बेस्सकों कींटिंग छे मिला आए तो राफेल की पेंटिंग मिला इस राफüngल की पेंटिंग सीसटाइण मैडवन लियनारटोद्विन्शी की पेंटिंग है छोला अधिक है तो यह इनकी पेंटिंग होगे तो दो एक तीन चार मारा процेक्षुन हो 2834 डी ऑप्शोन आंपे सही हो जाएगा नेक्स्ट के और पहले है question number 62 question number 62 match of painters with their paintings painter ko painting से मिलाना है तो doubt of the thomas painting है a mile in all day की the kiss painting है Edward Munch की glass of absence painting है Edgar Degas की और the night cafe है Van Gogh की ठीक है यह painting और उनके painters मिला दिये गए है तो हमारा option होना चीह है 3 4 2 1 3 4 2 1 3 option यह पर हमारा सही हो जाएगा next question के और बढ़ते है question number 63 match the temple with their location shore temple आपको पता है Mahavalipur में राजरानी temple Bhubaneswar में सच्छी हमारता टेंपल ओस्या में लेक्समान अंदिर शिर्पूर में तो हमारा option A यह पर सही हो जाएगा next question के और बढ़ते है question number 64 match the phone with these well known company logo तो panda किस company का logo है WWF का जो एक naturalist के द्वारा design किया गया और bird with spread wing यह है Japan Airlines का लायन के लिए हमें जाने जाएंगे Pogo and MGM और horse का Ferrari ठीक है लोगों से बहुत related है तो आसानी से याद हो जाते है यह चीज है तो हमारा option हो जाएगा 3-1-4-2 option आपने हमारा सही हो जाएगा next question के और बढ़ते है question number six है match the following personality with event in advertising वालिनी पालमर लिंक है first American ad agency ठीक है कौन थी वालिनी पालमर के JWT James Walter Thompson की जो company है वो है first creative unit ad agency ठीक है फिर आते जोन गुटेंबर्ग जिन्होंने movable type first bar use किया और काई लून यह चाइनीज थे जिन्होंने फर्स्ट टाइम पेपर को invent किया एक सो दो AD में ठीक है तो हमारा यह हो गया एक दो तीन चार एक सेम से मैं सारे तो हमारा C option यह पर सही हो जाएगा next question के और बढ़ते question number 66 match the following John Basqueville a eak typographer बहुत बढ़े और इनके इनोंने बहुत सारे टाइप फॉंट डिजाइन करें तो इनके ही टाइफॉंट डिजाइन के बहुत सारे ग्रूप को इस ग्रूप के अंदर बहुत सारे फॉंट है फिर आधे विल्यम कासलान कासलान ने भी बहुत एक यह यह सारे फॉंट डिजाइन करें उस में से इसके सेन नेंगड पर यह फॉंट पढ़ लिए क्लाउड गेरमान ले गेरमाउं ने गेरमान का फॉंट किया है Tä faire these फिक है हमारा सी कस देजाइगा ढमारा सार थीजाइग 2, 1 3 3 3 पहला ओप्षिन हमारा सही जाएगा, next question को परते है, question no.67, match the birth with their dates, अब हमें dates के हिसाब से उनके birth को लगाना है, तो सबसे पहला यहागा न्याफर्तिति का, जो सबसे पुराना है, न्याफर्तिति जो चोद्वी शिताबदी का है, चोद्वी शिताबदी BC, ठीक है, फिर आते हैं, gates of hell, जो लेट 90th century का है, फिर आता है, पिएटा, जो पंद्रवी शिताबदी का है, फिर vision of Act Teresa, यह है, 17th century का, तो हमारा सारा लग गया है, 24, 13, तो B option आप है, हमारा, सही हो जाएगा, question number 68, match the following works with the artist, artist को उसके work के साथ लगाना है, Rodin का काम है, gates of hell, Brankusi का काम है, bird in space, Henry Murray का काम है, king and queen, जो कमति बाला का काम है, walking man, ठीक है, तो हमारा लग गया है, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, यह option हमारा, सही हो जाएगा, next question क्यों बढ़ते है, question number 69, match the following, Venus, Willandorf से related है, Venus of Willandorf, सिटेट स्क्राइब, हमारा एजिप से related है, डिसका बॉलस, जो इसका अप्चर है, वो ग्रीस का है, डाविट की मुलती है, इतली से related है, ठीक है, तो हमारा लग गया, 2, 4, 1, 3, तो हमारा सी option, यहाँ पर सही हो जाएगा, next question पर चलते है, question number 70, match the following, Theodore Genicode, एक romanticism, painter है, Gene Bepidist, Cameline Carrot, यहाँ आते है, बार्विजन स्कूल से, फिर आते है, El Gecko, El Gecko है, mannerism, फिर आते है, Edward Munch, जो impressionism से, तो हमारा option हो जाएगा, 4, 3, 1, 2, यह option हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, Question number 71, match the following caves of Ajanta with the description, हमें Ajanta की cave को उसके अनुसार लगाना है, तो सबसे पहले है cave number 11, जो एक विहार गुफा है, फिर आते है 12 number की गुफा, जो सबसे पहली मानी जाती है, और फिर 10 number की गुफा, जो एक चेत्ते गुफा है, 19, 19, 17, फिर आते है cave number 4, 4 number की जो गुफा है, वो largest विहार, सबसे बड़ी विहार गुफा, तो हमारा यह option हो जाएगा, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1, हमारा यह option यहापर सही हो जाएगा, Question number 72, match the following collection with their location, देखें, ताट आर्ल गेली काफे फेमास है लंडन में, फिर आते है मूस्ट गॉमेट जो पैरिस में स्थीत है, फिर मूस्ट मूस्ट यह उसलो के अंदर है, और आता है रिच्ट मूस्ट यह हैं एमसर्डम के अंदर है, ठीक है, तो हमारा हो जाएगा है, 2, 3, 4, 1, बी ऑप्शन हमारा, सही हो जाएगा, नेक्स के और पड़ते हैं, कोश्ट नमबर 73 मैजदा फॉलवविंग, ललित लाजमी जो एक लेडी है, और इसके जो माने जाता है काम, मैटल के अंदर काम किया है, इन्हें है, मैटल एचिंग में, वाल्टे डिसूजा, ने काम किया, बुट कट के अंदर, दत्ता अपचे का काम है, डामेंशन प्रिंट, और अनत निकम का काम है, लीनो एचिंग, तो हमारा उप्शन हो जाएग नेक्स कोशन के बड़ते हैं, कोशन नमबर सेवेंटी फॉर मैज फॉलविंग, अजी दूबे है, बैंगलो से रिलेटिड, हनुमान कामली है, गोडा से रिलेटिड, कविता नायर है, दिल्ली से रिलेटिड, और गजराज चोहान, पुने से रिलेटिड, ठीक है तो हमारा एंग्रेविंग के अंदर करते हैं, स्क्रैचिंग हम निडल से करते हैं, कार्विंग हम गौज से करते हैं, कटिंग डॉक्टर ब्लेट से भी कर लेते हैं, ठीक है तो हमारा ओप्शन हो जाएगा, तीन चार और एक दो, तीन चार एक दो, सी ओप्शन आपे है, प्यारा, सह ही हो जाएगा तो ऐसे ही पेपर 3 के आपने 75 कोशन कर लिए और पेपर 2 के भी आपने 50 कोशन कर लिए होंगे एक नॉलेजबल वीडियो को लास्ट पर लेखने वाले को में एक गुड लर्णा मानता हूं एक यू आर अमेजिंग लर्णा तो देखिए अब पहले तो जाके सब से यानि डिस्क्रिप्शन ब्रोक्स में उस लिंक पर क्लिक करें और वीजियो नेक का पेपर डाउनलोड कीज़े और खुद अटेंब कीज़े जिसके आपका नॉलेज़ कॉन्फिडेंस दोनों बढ़ना है और जब पेपर के लिए आप कॉन्फिडेंस होते हों तो आपको कोई नहीं रोख सकता पेपर क्रेक करने के लिए ठीक है और अगर कोई आप अपने आपको वीक समझ रहा है तो या आप सीरियस हों कि सर मैं करना चाहता हूं तो उनके लिए मेरा यह पेड कोर्स अवेलिबल है जिसमें मैं बहुत सारी प्रवाइड करता हूं लाइक कोर्श को सबको डिसक्राइब कर जाता है उस गुरूप का पार्ट आप बनोगे उस पेड गुरूप में और फ्री कॉंटेट में आपको प्रवाइड करता हूंगा तो आगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मुझ वाचि